तो चलिए शुरूबात करेंगे बड़ी जानकरी के साथ आपको बता देतें एक बड़ी खबर याँ पर सामने आरी शिमला से बड़ी खबर है हिमाचल मंत्री मंदल की होगी बैचक आपको बताने की दुपैर तीन बजे ये बैचक होनी है केवरेट मीटिंग में है सेम जराम चाकोर इसके अदिक्षता करेंगे आपकारी नीती समेथ काई मुद्वपर चर्चा संभव टोल्टेक्स बैरियर पर भी हो सकता है फैसला तो आज दुपैर तीन बजे ये बैचक होनी है बड़ी जानकरी सिरू गुरू करा रहे हैं आपकारी नीती समेथ काई मुद्वपर चर्चा संभव है टोल्टेक्स बैरियर पर भी फैसला हो सकता है मुख्यमंत्री जैराम चाकोर इसकी अदिक्षता करने वाले हैं इस बैचक की शिम्ला से बड़ी जानकारी हिमाचल मंत्री मंजल की आज बैचक होगी आपको बता दें कि दुपैर तीन मजे होगी इस कबर पर हमारे ब्यूरो चीफ विकास शर्मा हमारे साथ लाइब जुड़ गया है विकास जी इस तरीके से दुपैर तीन बजे कैबिनेट की मीटिंग भी होनी है कई मुद्दों पर लगातार चर्चा की जाएगी क्या कुत अभी जानकारी मिल पा रही है पर पर देखे ठीक तीन बजे कैबिनेट की एहम बैठक होने जा रही है हलाकि आज रवीवार का दिन है छुट्टी का दिन है लेकिन बावजुद इसके आज ही बैठक यहां पर रखी गई है इसके पीछे वज़े ये बताई जा रही है क्योंकि अब 31 मार्च जो है वो नजदीक आ रहा है और ऐसे में 31 मार्च को जो हिमाचा प्रदेश में नई आपकारी निती है उसको लेकर चर्चा जो है वो जरूर होगी हलाकि जब बज़ट सतर होता है तो बज़ट सतर के बीच में ही ये नई आपकारी निती जो होती है इसको मनजूरी जो है वो यहां पर दी जाती है लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ बजट सतर में कोई ऐसी चर्चा नहीं हुई हाला कि कैबिनेट की बैठके जो है वो जरूर हुई लेकिन नई आपकारी नीती को लेकर कोई चर्चा जो है वो अभी तक राज्य सरकार के अंदर नहीं हो पाई ऐसे में कैबिनेट की बैठक बुलाई गई है हाला कि आपको एक जानकारी में और दूँ कि आज शाम को साथ बजे BJP विधायक दल की बैठक जो है वो बुलाई गई है होटल पीटर होफ में साथ बजे बैठक होगी और इसके पीछे आज जो कैबिनेट की बैठक बुलाई गई है उसके पीछे तरक यही दिया गया कि आज जैसे कल जो है राजसवा का जो नामांकन है वो यहाँ पर भरा जाना है तो उसके लिए आज जो यह विधायक दल की बैठक है वो होनी है और सभी विधायक यहाँ पर मौझूद रहेंगे सभी मंत्री यहाँ पर मौझूद रहेंगे और इसी बीच यह निर्ने लिया गया राजसरकार की तरफ से कि हिमाचर प्रदेश मंत्री मंडल की बैठक बुलाई जाए और जो मसले हैं जो की छूट गए थे मसलों को आज जो है वो मंत्री मंडल की बैठक में चर्चा के लिए लाया जाए तो आज कई तरह के प्रस्ताव हैं जिनको लेकर अलग-अलग विवागों के जो प्रस्ताव हैं उन पर चर्चा आज निश्चित रूप से यहाँ पर होगी एक्साइज एंट टेक्सेशन की जो रूलिंग होती है उसके हिसाब से 31 मार्च को ने ठेकों को दिया जाता है निलामी जो है वो यहाँ पर होती है क्योंकि कोविड काल चल रहा था कोविड काल में कई तरह की चीज़े जो है वो निकल कर सामने आई और नए एक्सपेरिमेंट जो है वो राजसरकार को भी करने पड़े देश भर में इसी तरह से रहा और हिमाचा प्रदेश ने ये निर्ने लिया कि नए सिरे से निलामी ना करके हम नवीनी गरन का रास्ता निप्टाएं और पांच से दस प्रतिशत की जो वृद्धी करके इनी जो लोग हैं जिनको पहले ठेके जो यहाँ पर दिये गए थे इनी लोगों को यह ठेके दिये जाएं लेकिन नवीनी गरन के साथ और ऐसे में क्या आज इस मामले को लेकर चर्चा होगी क्योंकि तीन मुख्य रूप से जो है वो राज्य सरकार को यहाँ पर आता है यह बताया जा रहा है करीब अठारा सो करोड का पहले जो टार्गेट जो लक्ष रखा गया था वो यहाँ पर टोल टेक्स के जरीए जो है वो यहाँ पर आता था लेकिन अब इसे यहाँ पर बढ़ाया जा सकता है किस हद तक इसे बढ़ाया जाता है सुत्र ये कहते हैं कि 2000 करोड रूपे तक जो है वो ये टार्गेट यहां पर रखा जा सकता है कि अगला जो 2022-23 का जो लक्ष है आगे का अगले वार्शिक सत्र का तो ऐसे में उसके अंदर जरूर यहां पर विद्धी की जा सकते हैं और नए टोल टेक्स के जरीए नवीनी करन के रास्ते को अपनाते हुए अब उन्हीं लोगों को फिर से यही ठेके जो है वो दिये जा सकते हैं यही टोल टेक्स जो है वो उनको दिये जा सकते हैं जो भी हिमाचा परदेश के भीतर आने के लिए जो टोल टेक यहाँ पर की है आज उनको लेकर यहाँ पर चर्चा हो सकती है और यह माना जा रहा है कि उन जो नई गोशना ही की गई है उन में से कुछ ना कुछ जो है वो आज लागू किया जा सकता है मंजूरी जो है वो यहाँ पर जरूर इस बावत की जा सकती है कई मायनों में आज की य राठोर नवी तवाम सवारिस पर उठा दिये थे बैठे थे और अगर नई आपकारी नीती हाती है और शराब के ठेकों को अगर मंजूरी जी जाती है क्योंकि 31 मार्ट जो है उसकी आखरी दिनाग जो यहां पर होती है ऐसे में अब क्या नया रास्ता अपनाया जा सकता है किस तरह से जहरीली शराब के इस गंदे कारोबार को क अस्ताब जो है वो रखा गया है कि अब शराब की बोतल के उपर ही एक होलोग्राम बनाया जाएगा उस होलोग्राम की स्कैनिंग और स्क्रीनिंग के जरिए अब यह पता लगा जा पायागा कि कितना स्टॉक जो है वो आया है कितना स्टॉक जो है वो राज्ये में आया है इसके साथ-साथ एक एप जो है उसका निर्मान यहाँ पर किया जाएगा, बताया यह जा रहा है कि अगर यह एप बनता है, तो जितनी भी बोतले हैं, जितनी भी शराब जो है, वो लाई जाएगी, उसके अंदर पूरी तरह से खाका उसका तयार किया गया है, अगर इस पर मं किया जा सकता है इस पर नजर रहेगी